हलो एब्रीवन स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल रामरतन इस्टडी पर तो देखिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एससी सीजी एल की जो न्यू बेकेंसी निकली है ठीक है तो इसके आवेदन कपसे स्टार्ट हो गए है या होने है ठीक है और इसम टेंगे लिएक ये एग्जाम पैटर्न है स्लेवर्स क्या है तो इन सब की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं तो आप लोग वीडियो को लमेर्स तक शारूर देखिएगा आई has a days list कितने है तो देखिए इसमें पद है विचात्तर सो प्लस पद है इसके पद बढ़ने की भी संभावना है अब देखो इसके बाद में इसकी आवेदन तिथी आवेदन इसके स्टार्ट हो गए है तीन अप्रेल 2023 और जो आवेदन की अंतिम तिथी है वो है तीन मैं 2023 ठीक इसके बाद देखिए इसका जो एक्जाम डेट रखी गई है वो जुलाई 2023 में और जो एक्जाम डेट है वो है टीर बन की इसका जो एक्जाम है वो देखिए टीर वन और टीर टू दो में होता है यह जो एक्जाम डेट है वो है टीर बन की देखो इसके में एज लिमिट एज अठारा से बत्तिस साथ पोस्ट वाइज होगी ठीक है क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन देखो और एज में छूट भी है जैसे SC और ST वालों को है पांच वर्ष की छूट EWS और OVC वालों को है तीन वर्ष की छूट देखे एग्जाम पैटरन से पहले आप लोग यह देखे इसका होता किस किस पहले है टीर वन होगा पहले ठीक है और फिर उसके बाद टीर टू और टीर टू वे होते हैं तीन पेपर पेपर वन पेपर टू और पेपर थ्री और जो टीर वन होता है वो सिर्फ कॉलिफाइंग होगा इसके मक्स फाइनल में नहीं जुड़ते हैं जो फाइनल मेरिट बनेगी आपकी वो बनेगी टीर टू से ठीक है जो को पेपर वन देना सभी पोश्ट के लिए कंपल्सरी है और जो पेपर टू है वो सिर्फ दे सकते हैं जूनियार इस्टेटिकल इस्टे इस्टेटिस्टिकल ठीक है ओफिसर ये पोश्ट वाले जो पेपर देंगे देखिए बो पेपर देंगे पेपर वन और पेपर टू इसके बाद देखो पेपर थ्री में पेपर थ्री ए ए ओ पोश्ट वाले होंगे बो देंगे पेपर वन को और पेपर थ्री को पेपर 1 और पेपर 3 और सारी पोस्ट के लिए क्या पेपर 1 कमपलसरी है सिर्फ यही दो पोस्ट है उनके लिए आपको पेपर 1 और पेपर 2 देना पड़ेगा इसमें जूनियर स्टैटिस्टिकल ओफिसर के लिए और ठीक है पेपर 1 और पेपर 3 अब इसके बाद देखो टियर 1 का एक्जाम पैटर्न क्या है बाद पेपर 2 और देखो टियर 2 और पेपर 2 और अब आपको टियर 2 और लिए सब्सक्राइब देखें पहले हैं जन्राइब एंटेलीजेंस एंड्रीजनेंग इसके कुषण होंगे 25 कुषण होंगे और 50 मार्क्ष के प्रतेक कुषण दो नम्मर का इसके बाद देखो जन्राइब डाहिएरनेस General Awareness के भी 25 questions होंगे 50 marks के इसके बाद देखे Maths Maths के भी 25 questions 50 marks के और इसके बाद देखे आती है English और इसमें English के भी 25 questions 50 marks के तो देखे टोटल 100 questions और 200 marks के ठीक है और इसमें जो time में लेगा duration वो है 60 minute और इसमें negative marking है 1 by 4th इसके बाद देखे टीर 2 का exam pattern टीर 2 जो exam होता है वो होता session 1 और session 2 में session 1 में आप के होगे session 1 में देखे section होगे section 1 में module 1 में ठीक है जो आपका subject होगा वो है maths और maths के number of question है 30 question होगे और 90 marks के प्रते question तीन नमबर का ठीक है और देखे section 1 के module 2 में maths के बाद आए गए इदर reasoning इसमें reasoning के भी होगे 30 question होगे और 90 marks के यानि कि 180 marks का होगा यह और इसमें time मिलेगा एक घंटे का ठीक इसके बाद हो section 2 section 2 के module 1 में है आपकी English language and comprehension इसमें आपके number of question होगे 45 question होगे और 135 marks के यानि कि जो प्रते question है तीन नमबर का है ठीक है इसके बाद देखो module 2 English के बाद इसमें होगा general awareness और general awareness के question होगे 25 और 75 marks के ठीक है तो देखो इसमें पूरे जो total marks का होगा ये section 2 वो है 210 marks का और इसमें time मिलेगा वही एक घंटेगा अब इसके बाद देखी section 3 section 3 के module 1 में देख computer knowledge से questions आएंगे और ठीक है तो बीस question होगे और 60 marks के और इसमें time मिलेगा 15 मिनिट का और जो computer knowledge है वो सिर्फ qualifying है ठीक है तब देखे section 3 के module 2 में आएगा data entry speed test one data entry task ये भी जो है ये है qualifying ही है और इसमें time मिलेगा आपको 15 मिनिट का तो है झाँ इसके बाद देखी पेपर ये तो बात थी पेपर वन की टियर टू के पेपर वन की अब पेपर टू और पेपर थ्री पेपर टू और थ्री चब आपयो ू उती चब डाइपर दीर मेंदेट्ट्डिट्ट्ट्ट्री अर्क्स्ष प्राइपरप्यों है Limited अर्टो बात पेपर पेपर टू इंड डू और दीर सुदेशंग का दू E दिखिए पेपर 2 में जो सेक्षन था वो स्टेटिस्टिक्स स्टेटिस्टिक्स इसमें नमबर अब कुश्चन है 100 और मार्क्स है 200 और इसमें टाइम है 2 गंटे का इसके बादे वो पेपर 3 में है जन्नल स्टडीस फाइनेंस एंड इकनोमिक्स इसके 100 कुश्चन होगे और 200 मार्क्स के और इसमें टाइम है 2 गंटे का इसके बाद देखो इसकी सेलेक्शन प्रोस्स क्या क्या है सेलेक्शन प्रोस्स में पहले टीयर वन टीयर वन जो है कौलिफाइंग फिर देखे टीयर टू टीयर टू पास करने के बाद में होगा क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में देखे फिजिकल स्टेंडर्ड फिर फिजिकल टेस्ट फिजिकल टेस्ट के बाद मेडिकल टेस्ट और फिर इसके बाद में निकलेगी मेरिट लिस्ट अब देखो इसकी एप्लिकेशन फी कितनी है जन्रल, OBC और EWS इसकी एप्लिकेशन फी है 100 रूपीज SCHT वालों की है 0 और All Category Female इनकी भी है 0 ठीक है तो आप लोग ये SSC CGL का फॉर्म भरिएगा और अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा ठीक है और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके ठीक है और अब मिलते हैं नेक्ट वीडियो में